आइए आज हम लोग स्टडी करेंगे क्वेश्चन नंबर 77। कह रहा है for a cell internal potential difference is 2.2 volt when circuit is open and reduces to 1.8 volt when cell is connected to a resistance of R is equal to 5 ohm. Determine internal resistance of cell, जिसको स्मॉल आर से लिखा जाता है। तो कह रहा है कि एक हमारे पास सेल है और उसका इंटरनल नहीं टर्मिनल, उसका टर्मिनल पोटेंशियल जो है वो 2.2 वोल्ट है। ये तब है जब कोई सर्किट में रेजिस्टेंस नहीं जोड़ा जाता। जब हमने रेजिस्टेंस जोड़ दिया 5 ओम का, तो फिर टर्मिनल पोटेंशियल 2.2 वोल्ट से घट करके 1.8 वोल्ट हो जाता है। तो कह रहा है उस सेल का इंटरनल रेजिस्टेंस यानी आंतरिक प्रतिरोध कितना है, ये हमको बताना है। तो सीधा हमें फार्मूला लगा देना है और हमारा आंसर आ जाएगा। तो यहाँ पर देखिए 77 में यहाँ पर उसी प्रकार से बैटरी लगाई गई है और बैटरी का इंटरनल रेजिस्टेंस स्मॉल आर दिखाया गया है और इससे I current जा रही है और 5 ओम का रेजिस्टेंस लगाया गया है। तो अब हमें जो स्मॉल आर है इसके बारे में बताना है। तो V equal to E minus I R, ये फार्मूला था हमारा, उसी को आधार मान करके हम इंटरनल रेजिस्टेंस को कैलकुलेट करेंगे। तो यहाँ पर देखिए टर्मिनल पोटेंशियल हमारा 2.2 वोल्ट है और जब सर्किट ओपन किया जाता है तब की बात है, और जब सर्किट में कोई रेजिस्टेंस 5 ओम का लगा देते हैं तो यही घट करके 1.5 हो जाता है। तो वही कह रहा है इसलिए E M F of the cell equal to 2.2 volt. तो जो टर्मिनल पोटेंशियल होता है, तो हमने आपको बताया था कि ये टर्मिनल पोटेंशियल को ही विद्युत वाहक बल या इलेक्-, ईएमएफ कहते हैं, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स कहते हैं। जब बाहर करंट ना जा रही हो तब जो बैटरी के खूंटी होती हैं जिनमें, जिनको पॉजिटिव और निगेटिव इलेक्ट्रोड कहते हैं, उस पर जो पोटेंशियल या विभवांतर होता है वही हमारा ईएमएफ या इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स, और हिंदी में उसे कहें विद्युत वाहक बल होता है।
तो वही कह रहा है कि चूंकि टर्मिनल पोटेंशियल 2.2 वोल्ट है तो यही हमारा सेल का ईएमएफ है इक्वल टू 2.2 वोल्ट। कह रहा है now when the cell is connected to the external resistance current in the circuit I is given by. तो हमने पढ़ा है कि करंट का formula V equal to I R. हमने आपको बताया था कि आर के साथ में टोटल लिखा करिए, यानी टोटल कितना आर है। तो ये हो जाएगा I equal to, क्योंकि विद्युत वाहक बल ईएमएफ को ई में लिखते हैं तो हम इसको ई लिख देते हैं और ये आर नीचे आ जाएगा तो आर, और टोटल है तो ये आर बाहर हो गया, अंदर वाला स्मॉल आर हो गया, तो टोटल करने में उसको भी जोड़ देंगे। वही देखें यहाँ पर लिखा गया है I equal to E upon R plus small R. E हमारा 2.2 है और आर हमारा 5 ओम है और बैटरी का इंटरनल रेजिस्टेंस स्मॉल आर हमको निकालना है। तो यहाँ पर देखिए कह रहा है where R is the internal resistance of the cell. Potential difference across the cell. अब पोटेंशियल डिफरेंस सेल के अक्रॉस क्या होता है, formula V equal to I R, जैसा हमने यहाँ पर लगाया है और इस फार्मूले को पीछे समझाया था। हकीकत में ये फार्मूला हमारा V equal to E minus I R से आता है, यहाँ हमने समझाने के लिए बताया। तो ये V equal to हमारा क्या हो जाएगा, ये V प्लस आई आर हो जाएगा, जब ये इधर आएगा तो पॉजिटिव हो जाएगा। अब अगर इसमें हम यहाँ पर ये स्मॉल आर होता है, देखिए कैपिटल आर लिख दिए, तो यहाँ पर I R लिखेंगे तो ये बाहर वाला रेजिस्टेंस होता है, तो ये कैपिटल आर होगा प्लस ये हमारा आई आर होगा, तो इसमें आई कॉमन ले लेंगे तो आर प्लस आर होगा। ये चीज हम पहले बता चुके हैं। तो I equal to E upon capital R plus small R होगा, वही यहाँ पर लिखा है, हमने शॉर्ट में समझाया था। तो अब potential difference across the cell V equal to I R होता है, तो यहाँ पर ये रख देंगे तो ये हमारा आ जाएगा 2.2 अपान 5 प्लस आर. इस आई की जगह, इस आई की जगह रखा V equal to I R में इस आई की जगह ये पूरा उठा के रख दिया, ये आई की वैल्यू है, और कैपिटल आर की वैल्यू रख दिया 5, ये बराबर हो गया V बराबर 1.5 है और E बराबर 2.2 है, तो V बराबर यहाँ पर V की जगह हमने 1.8 रख दिया। इसको सॉल्व किया तो R बराबर आ गया हमारा टेन बाई नाइन ओम।
तो ये हमारा टेन बाई नाइन ओम आ गया, तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। सतहत्तर का ये विकल्प हमारा करेक्ट है। अब अठहत्तर नंबर क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा है एक car battery of EMF 12 volt and internal resistance 5 into ten power minus two ohm receive a current of 60 ampere from external source. The terminal potential difference of battery is. कह रहा है एक बैटरी है, उसका ईएमएफ 12 वोल्ट है और इंटरनल रेजिस्टेंस उसका 5 into ten power minus two ohm है। और receive a current of 60 ampere, जो करंट दे रही है वो 60 एम्पियर की है, एक्सटर्नल सोर्स को जो दे रही है। तो कह रहा है then terminal potential difference of battery is पूछ रहा है। तो टर्मिनल पोटेंशियल डिफरेंस क्या होगा जब ये 60 एम्पियर की करंट दे रही है, यानी ई दिया है, वी पूछ रहा है, वी जैसे ऊपर ये ई था और ये वी था, उसी प्रकार ये तब है 12 वोल्ट ईएमएफ जब बैटरी से करंट 60 एम्पियर की नहीं जा रही थी, और जब जाने लगी तो वही टर्मिनल पोटेंशियल को हम वी बोलेंगे, तो हमसे वी पूछा जा रहा है, इस बात का ध्यान रखना है। तो यहाँ पर देखिए फिर वही फार्मूला लगाया गया है, V equal to E minus I R वाला। तो ये हमारा ये इधर आ जाएगा, तो ये हो जाएगा V minus E बराबर माइनस I R, इसमें माइनस का गुणा कर देंगे तो E minus V equal to I R हो जाएगा, और I equal to E minus V upon R हो जाएगा। तो ये देखिए V minus E upon R लिखा इक्वल टू आई, तो V निकालना है तो V minus E दिया है 12 वोल्ट अपान स्मॉल r दिया है 5 into ten power minus two equal to I की जगह 60 एम्पियर रख दिया क्योंकि 60 एम्पियर की करंट सर्किट में जा रही है। तो ये सॉल्व करने पे आ गया V equal to 15 volt. तो इस प्रकार से 78 का सी विकल्प हमारा करेक्ट हो जाएगा। अब उन्यासी नंबर क्वेश्चन देखते हैं। तो कह रहा है कि the terminal resistance of a cell of EMF two volt is zero point one ohm. तो कह रहा है कि एक सेल है जिसका आंतरिक प्रतिरोध 0.1 ओम है और इसका ईएमएफ 2 वोल्ट है, यानी कैपिटल ई हमारा 2 वोल्ट है। कह रहा है it is connected to a source of three point resistance of 3.9 ohm, the voltage across the cell will be. फिर पूछा जा रहा है वी की वैल्यू, स्मॉल are दिया है, ई दिया है और कैपिटल आर दिया है और हमसे वी पूछ रहा है, तो फिर V equal to E minus I R का फार्मूला लगाएंगे और हमारा आंसर निकल आएगा।
तो यहाँ पर देखिए आई की वैल्यू निकाला है V equal to I R से, तो I equal to V equal to I R, तो I equal to V upon R. V दिया है दो वोल्ट और आर दिया है चार ओम, तो ये करंट आ गई जीरो पॉइंट फाइव एम्पियर। अब V equal to E minus I R का फार्मूला लगा दिया, ई हमारा ये दो है माइनस आई हमारा जीरो पॉइंट फाइव निकला और आर जो था वो जीरो पॉइंट वन था, स्मॉल are जो आंतरिक प्रतिरोध था बैटरी का, तो उसको रखा है जीरो पॉइंट वन क्वेश्चन में दिया है, सॉल्व किया तो आ गया वन पॉइंट नाइन फाइव वोल्ट। तो उन्यासी का ये विकल्प हमारा करेक्ट हो गया। अब अस्सी नंबर क्वेश्चन देखते हैं। तो कह रहा है कि ये battery of E M F ten volt and internal resistance zero point five ohm is connected across a variable resistance R. कह रहा है कि एक बैटरी है जिसका कैपिटल ई दस वोल्ट है और स्मॉल आर जीरो पॉइंट फाइव ओम है, इसको कैपिटल आर रेजिस्टेंस से कनेक्ट किया गया है जो कि वेरिएबल है, मतलब बदल सकता है। कह रहा है the value of R for which the power delivered is in it is maximum is given by. कह रहा है इस आर की वैल्यू क्या होगी अगर इससे अधिकतम शक्ति बाहर निकले, यानी ज्यादा से ज्यादा बिजली का पावर खत्म हो तो आर की वैल्यू क्या होगी, ये हमको बताना है। तो P equal to V square upon R हमको पता है, तो इस आधार पर हम यहाँ पर फार्मूला लगाएंगे। तो यहाँ पर देखिए the output power of a cell is given by P equal to V square upon R, और आर को हमने बोला था आपसे कि आर टोटल होगा, आर टोटल होगा, तो वही यहाँ पर लिखा गया है। यहाँ पर ध्यान देना है कि वेरिएबल रेजिस्टेंस लिखा हुआ है, परिवर्तनशील प्रतिरोध है, तो इंटीग्रेशन और डिफरेंशिएशन हम लोगों ने पढ़ा है, तो उसके आधार पर यह फार्मूला लिखा गया है। इसको ध्यान देना है कि चूंकि रेजिस्टेंस हमारा वेरिएबल है इसलिए P equal to V square upon R small R plus capital R का होल स्क्वायर इंटू आर लिखा गया है। तो इसको निकाल करके हम अपना समय नहीं बर्बाद करेंगे, तो ये डायरेक्ट आप लोग फार्मूला याद कर लीजिए कि जब वेरिएबल, ध्यान दीजिए वेरिएबल रेजिस्टेंस है, नहीं तो formula P equal to V square upon R होता है। इसको ध्यान दीजिए, चूंकि रेजिस्टेंस वेरिएबल यानी परिवर्तनशील है इसलिए P equal to V square upon R plus R का होल स्क्वायर लिखा गया है।
तो इसको ध्यान देना है। तो वही कह रहा है कि maximum power is delivered to the load only when the internal resistance of source is equal to the load resistance R. कह रहा है कि अधिकतम पावर हम तभी प्राप्त कर सकते हैं जब इंटरनल रेजिस्टेंस और बाहर वाला रेजिस्टेंस इक्वल हो। तो हमें पता है कि इंटरनल रेजिस्टेंस बहुत कम होता है बैटरी का, तो बाहर रेजिस्टेंस बहुत कम होगा, यानी इंटरनल रेजिस्टेंस से ज़्यादा नहीं होगा, तो जितनी क्षमता से कोई बैटरी बाहर करंट सप्लाई कर सकती है वो अधिकतम पावर से कर देगी। तो इसलिए अधिकतम पावर प्राप्त करने के लिए हमें इंटरनल रेजिस्टेंस और एक्सटर्नल रेजिस्टेंस को बराबर रखना होगा। तो P maximum equal to हो जाएगा V square upon four R. ये आर की जगह जब कैपिटल आर हो जाएगा तो ये टू आर का जब स्क्वायर करेंगे तो फोर आर स्क्वायर होगा और एक आर से एक आर कट जाएगा तो केवल एक आर बचेगा। तो चाहे हम V square upon four R लिखें या फिर यहाँ पर स्मॉल are लिखें और यहाँ पर इस स्मॉल are कर दें तो स्मॉल are में टू आर हो जाएगा, तो यहाँ पर फोर are का स्क्वायर और यहाँ पर गुणा में स्मॉल are होगा तो फिर कटेगा तो V square upon four small R आएगा। तो दोनों तरह से हम लोग समझ सकते हैं, क्योंकि कह रहा है कि स्मॉल आर कैपिटल आर के बराबर होने पर ही पावर मैक्सिमम होगी। तो 80 का ए विकल्प हमारा करेक्ट हो जाएगा। अब इक्यासी नंबर क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा है cell in series and in parallel. तो समांतर और श्रेणी क्रम में जब सेल जोड़े जाएँगे तो उनसे संबंधित जितने भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं वो सारे नीट में जो पूछे गए हैं वो हम लोग देखेंगे। तो कह रहा है battery consist of a variable number small n of identical cell having internal resistance R each which are connected in series. तो कह रहा है कि एक बैटरी को हम लोग सीरीज में जोड़ दिए हैं जिनमें प्रत्येक बैटरी का इंटरनल रेजिस्टेंस स्मॉल आर है, यानी आंतरिक प्रतिरोध स्मॉल आर है। कह रहा है which are connected in series, श्रेणी क्रम में जोड़ दिया गया। कह रहा है the terminals of the battery are short circuited and the current I is measured. अब जो बैटरी का किनारा है, टर्मिनल है, उसको शॉर्ट सर्किट कर दिया गया और करंट को मेजर किया गया, यानी नापा गया। तो कह रहा which of the following, which of the graph shows the correct relationship between I and N. तो आई और एन के बीच सबसे अच्छा कौन सा ग्राफ है, सही ग्राफ कौन है, ये हमको बताना है।
तो एकदम आसान सा तरीका है और बस समझ रहा, जैसे समझा रहे हैं वैसे समझिए, आंसर एकदम आसानी से आ जाएगा। तो देखिए, हमको पता है कि current drawn by the cell हमारा होता है V equal to I R. ये फार्मूला होता है, आर टोटल हमने बोला था तो टोटल हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए क्या हो रहा है कि जब आई की बात करेंगे तो V अपान आर आ जाएगा। अब चूंकि बहुत सारे सेल हैं तो बहुत सारे सेल के लिए यहाँ पर एन लग जाएगा, क्योंकि बहुत सारे सेल का अलग-अलग वोल्टेज होगा, तो जितने वोल्टेज होंगे उनको जोड़ना पड़ेगा, तो यहाँ पर एन लिख दिया। इसी प्रकार से रेजिस्टेंस को जोड़ना पड़ेगा तो यहाँ भी एन लिख दिया। क्योंकि टर्मिनल पोटेंशियल की बात हो रही है इसलिए वी की जगह ई लिखा है। तो एन से एन कट जाएगा तो डायरेक्ट एप्सिलॉन अपान आर आ जाएगा या ई अपान आर आ जाएगा। अब देखिए अगर हम आई और एन के बीच ग्राफ खींचें तो इस फार्मूले में एन एन तो कट गया तो एप्सिलॉन अपान आर आया, तो एन के साथ आई का कोई संबंध ही नहीं है, तो आई से I N से मुक्त है इसलिए सीधी रेखा है। I N से मुक्त है मतलब कितने सेल लगे हैं इस बात से मतलब नहीं है, क्योंकि एन एन तो कट गए तो I N से मुक्त है, तो आई का ग्राफ जो है देखिए एन से एकदम सीधी रेखा में है, किसी भी प्रकार से इसमें परिवर्तन नहीं है। तो यहाँ पर देखिए एक सीधी रेखा वाला ग्राफ खींचा गया है। तो यहाँ पर देखिए लिखा गया है कि so I is independent of N and I is constant. क्योंकि एन आई से मुक्त है और आई कांस्टेंट है, इसलिए कहीं भी रेखा इस एन से कम दूरी या ज्यादा दूरी पर नहीं है, एकदम पैरेलल यानी समांतर है, क्योंकि आई हमारा कांस्टेंट यानी एक समान रेट से सर्किट में जाएगा, तो इसलिए सीधी रेखा वाला ग्राफ हमारा सही हो जाएगा। इसलिए इक्यासी का ए विकल्प हमारा करेक्ट है, ए वाला विकल्प हमारा करेक्ट है। अब बयासी नंबर क्वेश्चन देखते हैं। तो बयासी नंबर क्वेश्चन में कह रहा है कि ten identical cell connected in series are needed to heat a wire of length one metre and radius R by ten degree centigrade in time T. तो कह रहा है दस हमारे पास आइडेंटिकल सेल हैं। आइडेंटिकल का मतलब एक ही तरह के, यानी जिनका वोल्टेज और इंटरनल रेजिस्टेंस सब बराबर है।
और इनको सीरीज यानी श्रेणी क्रम में जोड़ दिया गया है क्योंकि एक वायर से हमें ऊष्मा की जरूरत है और वो वायर जो जोड़ा गया है वो एक मीटर का है और उसकी त्रिज्या स्मॉल आर है और वो उसका टी टाइम पर 10 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर बढ़ता है। तो कह रहा है how many cell will be required to heat the wire of length 2 metre of the same radius by the same temperature in time T. तो कह रहा है अब टाइम टी ही रहे और टेम्परेचर भी 10 डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ाना है। अब वायर को केवल 1 मीटर की जगह 2 मीटर कर दिया गया है, 2 मीटर, बाकी सारी चीजें सेम है। तो कह रहा है कि तब कितने सेल हमको कनेक्ट करने पड़ेंगे। भाई 1 मीटर की वायर का 10 degree centigrade temperature T time पर बढ़ाने के लिए 10 सेल की जरूरत पड़ती है। तो बीस, अ, 2 मीटर का अगर वही वायर हो जाए तब कितने सेल की जरूरत पड़ेगी, सारी कंडीशन सेम है। तो इसको देखते हैं और करने का प्रयास करते हैं। तो यहाँ पर देखिए कह रहा है let rho be resistivity of the metal of the wire and R is radius of the wire. हमने आपको बताया था जहां पर किसी वायर का रेडियस या उसका लेंथ दिया हो तो जाहिर सी बात है कि मान लीजिए कि उस सेल में रेजिस्टिविटी यानी विशिष्ट प्रतिरोध या प्रतिरोधकता की बात होगी तो वहां पर हमारा आर बराबर rho L upon A formula लगेगा। कहाँ कब कौन सा फार्मूला लगेगा ये भी जानना बहुत जरूरी है कि हम क्यों वहां पर वो फार्मूला लगा रहे हैं। तो हमने बताया क्यों लगाया जा रहा है। तो therefore internal resistance of 1 metre wire is, तो तार जो लिया गया है उसकी रेजिस्टिविटी रो है और उसका जो रेडियस है, त्रिज्या है, वो आर है। तो हमारा फार्मूला हो जाएगा आर बराबर रो एल अपान ए। और किसी सिलेंडर या वायर का जो क्षेत्रफल का फार्मूला होता है, एरिया का फार्मूला होता है, वो पाई आर स्क्वायर होता है। तो R equal to rho L upon A की जगह पाई आर स्क्वायर रख दिया और चूंकि लंबाई 1 मीटर की है तो एल की जगह 1 रख दिया। तो ये हो गया rho upon pi R square. अब कह रहा है let epsilon be EMF of each cell in first case 10 cell each of EMF epsilon are connected in series to heat the wire of length 1 meter by delta T equal to 10 degree centigrade in time T. तो देखिए 10 सेल लगाए गए हैं, वायर की लंबाई 1 मीटर है और इंटरनल रेजिस्टेंस सबका स्मॉल आर स्मॉल आर है। टेम्परेचर हमको 10 डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ाना है। तो फार्मूला क्या हो गया हमारा, देखिए फार्मूला <clears throat> जब टेम्परेचर टी डिग्री बढ़ाया जाएगा तो उसमें ऊष्मा की जरूरत होगी और ऊष्मा का फार्मूला क्या होता है, P बराबर होता है we square upon are.
और P बराबर W अपान T होता है तो W upon T equal to V square upon R. तो W equal to हो जाएगा V square upon R into T. ये W ही वर्क है, वर्क और वर्क में ऊष्मा निकलती है तो यही ऊष्मा यानी हीट के बराबर होगा। तो हीट कितना हो गई, ये we square upon are की जगह वी की जगह दस सेल है, एक सेल का ई एम एफ ई है और सीरीज में जुड़े हैं तो श्रेणी क्रम में दस है तो दस ई हो जाएगा, तो टेन ई का स्क्वायर हो गया वी स्क्वायर की जगह। अपान रेजिस्टेंस आर है तो आर कर दिया, ये वायर का रेजिस्टेंस है जो बाहर है और ये सेल का रेजिस्टेंस स्मॉल आर इंटरनल होता है, तो ये हो गया। और देखिए heat equal to Q, Q मान लें अगर हीट को तो एम एस डेल्टा टी होता है, जहां एस हमारा स्पेसिफिक हीट है, एम हमारा मास पर यूनिट लेंथ कह सकते हैं और डेल्टा टी हमारा टेम्परेचर है। तो यहाँ पर एम एस डेल्टा टी हो गया। तो इन सेकंड वायर, अब ये फार्मूला पहले वायर के लिए आ गया, दूसरे वायर के लिए क्या होगा, दूसरा दो मीटर लंबा है तो अब इसके लिए देखते हैं, तो वही कह रहा है कि in second case resistance of same wire of length two metre is, तो R dash equal to rho L upon A फिर लगाएंगे, तो यहाँ पर एल वन था तो वन रखे थे, यहाँ पर टू है तो टू रखे अपान पाई आर स्क्वायर वैसे रहेगा, तो ये हो गया two rho upon pi R square, तो ये आ जाएगा टू are के बराबर, क्योंकि इसका दो गुना है, ये पूरा अगर इसको अंदर कर दें तो ये दो का ही गुणा है, बाकी ये बात और ये चीज एक ही है, तो टू are हो जाएगा क्योंकि ये आर के बराबर है। तो यहाँ पर ये टू are हो गया। अब इसको सॉल्व किया गया तो यहाँ पर देखिए उस वायर में हीट की बात करेंगे तो सब कुछ सेम रहेगा, केवल आर की जगह टू are होगा, बाकी जैसा पहले किए थे वैसा ही होगा। ये मास पर यूनिट लेंथ था, मास अब वहाँ वन मीटर था तो यम था, यहाँ दो मीटर हो गया तो द्रव्यमान दो गुना हो जाएगा तो टू मीटर कर दिया। तो वही कह रहा है कि let N cell each of E M F E are connected in series to heat the same wire of length two metre by the same temperature delta T equal to ten degree centigrade in the same time T. सब कुछ सेम है, केवल लंबाई दो मीटर कर दी गई है, तो यहाँ दो मीटर हो जाएगा और रेजिस्टेंस टू are हो जाएगा, क्योंकि वन मीटर का आर है तो टू मीटर का टू are है, अभी जैसा हमने पीछे निकाला है। तो dividing second by one we get. अब दूसरे समीकरण में पहले को डिवाइड करेंगे तो सारी चीज कट जाएगी, केवल ये एन स्क्वायर बचेगा अपान ये टू हंड्रेड हो जाएगा, तो ये आ जाएगा टू। यहाँ पर दस है दस सेल हैं और नीचे जाएँगे तो दस का स्क्वायर सौ होगा और नीचे टू है तो ये हमारा, क्योंकि टू आर नीचे जाएगा तो टू हंड्रेड हो जाएगा, आर आर हमारा कट जाएगा। तो यहाँ पर N square upon two hundred equal to two हो जाएगा, क्योंकि ये पूरा कट जाएगा, केवल टू बचेगा, तो ये एन स्क्वायर फोर हंड्रेड यानी एन बराबर ट्वेंटी। तो अगर टेम्परेचर तार को दो मीटर कर दिया गया और अब दो मीटर तार का फिर से दस डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर बढ़ाना है, तो पहले दस सेल थे तो अब बीस सेल लगाने पड़ेंगे। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। तो बयासी का ए विकल्प हमारा करेक्ट हो जाएगा। अब तिरासी नंबर क्वेश्चन देखते हैं। तो तिरासी नंबर क्वेश्चन में कह रहा है कि two cell having the EMF same EMF are connected in series through external resistance R. कह रहा है कि दो हमारे पास सेल हैं जिनका विद्युत वाहक बल सेम है, उनको श्रेणी क्रम में जोड़ दिया गया है और उनका intern external resistance capital R है। कह रहा है cells have internal resistance R one and R two. कह रहा है जो सेल है उनका आंतरिक प्रतिरोध हमारा आर वन और are to है, जहाँ आर वन ज्यादा है are to से, यानी पहले सेल का इंटरनल रेजिस्टेंस ज्यादा है रेस्पेक्टिवली, यानी क्रमशः। कह रहा है when the circuit is closed the potential difference across the first cell is zero. जब सर्किट को बंद कर दिया जाता है यानी उससे करंट ली जाती है, तो कह रहा है जो पहला सेल है उसके पोटेंशियल डिफरेंस जीरो हो जाता है। तो कह रहा है the value of R is, तो जो बाहर रेजिस्टेंस लगाया गया है उसकी वैल्यू कितना है ये हमको बताना है। तो ये भी बहुत आसान क्वेश्चन है, बस सीधा सीधा चलेंगे तो आंसर निकल आएगा। तो यहाँ पर देखिए दो सेल हैं ये, और चूंकि दोनों का ईएमएफ सेम है इसलिए ई ई लिखा है, बट दोनों का इंटरनल रेजिस्टेंस अलग अलग है, तो एक आर वन और दूसरे का are to माना गया है। अब इससे करंट जा रही है, बाहर कैपिटल रजिस्ट आर लिखा गया है क्योंकि ये बाह्य प्रतिरोध है। अब हमारा फार्मूला होता है I equal to E upon, हमने बताया था आर टोटल, तो आर एक आर वन है, are to है और ये आर है, तीनों को जोड़ के लिखेंगे क्योंकि सीरीज में हमारे ये सेल जुड़े हुए हैं और सीरीज में यानी श्रेणी क्रम में चूंकि सेल जुड़े हुए हैं तो इनका विद्युत वाहक बल डायरेक्ट जुड़ जाएगा, तो टू ई लिख दिया गया है। अब यहाँ पर एज पर क्वेश्चन V बराबर E माइनस I R होता है, तो यहाँ पर E minus I R one equal to zero लिखा है, क्योंकि क्वेश्चन में हमसे बताया गया है कि जब करंट ली जाती है तो पहले वाले सेल का टर्मिनल पोटेंशियल ज़ीरो हो जाता है, यानी ये वी ज़ीरो हो जाता है, तो zero equal to E minus I R होगा, तो इसीलिए E minus I R equal to zero लिख दिया। जब ये ज़ीरो लिख देगा तो ये इधर आएगा तो I equal to E upon R one हो जाएगा, या two E upon R one plus R two plus R equal to E upon R हो जाएगा। ये बराबर होगा इस आई के, क्योंकि ये भी आई के बराबर है, ये भी आई के बराबर, तो इन दोनों को बराबर कर देंगे। तो यहाँ पर सॉल्व करने पे capital R equal to R one minus R two आ जाएगा। ये सॉल्व करने पे जब इस इक्वेशन को हम लोग सॉल्व करेंगे तो तिरासी का बी आंसर हमारा करेक्ट हो जाएगा। एक बार जब दोनों से करंट जा रही है तब, और एक बार जब करंट ली गई तो ये वी, वी हमारा जीरो हो गया पहले वाले सेल का, तो इसीलिए पहले वाले सेल के लिए आर वन लिखा गया है, ई तो दोनों के बराबर ही है, तो तिरासी का बी आंसर हमारा करेक्ट हो जाएगा। अब चौरासी नंबर क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा है two batteries, one of E M F eighteen volt and internal resistance two ohm are and the other of E M F twelve volts and internal resistance one ohm are connected as shown. The voltmeter V will record reading of. तो कह रहा है कि दो बैटरी हैं जिनका विद्युत वाहक बल 18 वोल्ट है, आंतरिक प्रतिरोध 2 ओम है, और दूसरी जो बैटरी है उसका पहली वाली का ई एम एफ 18 वोल्ट है, इंटरनल रेजिस्टेंस 2 ओम है, दूसरी बैटरी का ई एम एफ 12 वोल्ट है, इंटरनल रेजिस्टेंस 1 ओम है। इनको कनेक्ट किया गया है जैसे फिगर में दिखाया जा रहा है। तो कह रहा है वी कितना हो गए हमको बताना है, यानी विद्युत वाहक बल पूछ रहा है। इस तरह से बैटरी को कनेक्ट किया गया है, यानी समांतर क्रम में, एक ये है एक ये है, और दोनों के प्लस टर्मिनल एक ही तरफ है, ध्यान दीजिए। दोनों से ऐसे जाएगी करंट और यहाँ से होकर के इसमें जाने वाली इसमें चली जाएगी, इसमें जाने वाली इसमें चली जाएगी। तो इसको देखते हैं, बहुत ही आसान है, क्योंकि दोनों सेल एक ही तरफ प्लस प्लस है और ये दोनों का एक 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 ही तरफ माइनस माइनस है, तो इसको ध्यान देना है। बस इतना अगर आप ध्यान देंगे तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो यहाँ पर देखिए दोनों सेल को ऐसे जोड़ दिया, ये दोनों के इंटरनल रेजिस्टेंस हो गए। तो इसको ऐसे बॉक्स में बंद कर देने पे ज़्यादा अच्छे से समझ में आता है, इसलिए हम बॉक्स में बंद कर देते हैं। इस तरीके से एक बैटरी ये हो गई और एक बैटरी ये हो गई। इससे ये पता चलता है कि ये दो ओम एक ओम हमारे आंतरिक प्रतिरोध हैं, बाहर वाले नहीं। जब ऐसे जुड़ जाएँगे तो करंट यहाँ से आएगी और एक सर्किट बन जाएगा। ये सर्किट ऐसे बन जाएगा, यहाँ से और यहाँ से और यहाँ तक। तो करंट ऐसे आएगी हाँ देखिए करंट ऐसे नहीं आएगी, समझिए इसको। ये करंट ऐसे आएगी क्योंकि ये प्लस टर्मिनल है और यहाँ से इसमें प्लस वाले में ऐसे जाएगी। क्यों ऐसे जाएगी? ये प्लस है, इससे भी निकलना चाहिए, ये प्लस है, इससे भी निकलना चाहिए, लेकिन ये इधर से निकल के इधर क्यों जा रही है? इधर इसलिए जा रही है क्योंकि ये 18 वोल्ट का है, ये 12 वोल्ट का सेल है, इसका पोटेंशियल ज़्यादा है, ईएमएफ इसका ज़्यादा है, इसलिए ये, ये ज़्यादा विद्युत वाहक बल है, तो ज़्यादा बल लगाएगा आवेश को भेजने में, तो यहाँ से इसमें चला जाएगा। ये ध्यान दीजिए। तो current in the circuit I equal to V upon R होगा, क्योंकि V equal to I R होता है, तो I equal to V upon R हो जाएगा। तो हमारा V कितना होगा, चूंकि ये करंट इधर से ऐसे आ रही है और इधर को जा रही है, तो ध्यान दीजिए इसमें आ रही है, इधर को जा रही है, तो ये 12 वोल्ट है, ये 18 वोल्ट है, ये 6 वोल्ट है, तो ये 18 में 12 घट जाएगा, तो कितना बचेगा, 6 बचेगा, तो इसीलिए 6 लिखा है। अपान 2 ओम ये है, 1 ओम ये है, आर टोटल हमने बताया था, तो टोटल 2 1 3 है, तो यहाँ पर 3 लिखा गया। तो करंट कितनी हो गई, 2 एम्पियर की। तो voltage drop across 2 ohm, तो ये 2 ओम पे कितना वोल्टेज होगा, जब पूरा 6 वोल्ट है, मतलब पूरा 6 वोल्ट आया है, तो 2 ओम पे कितना होगा, तो V one equal to two into two हो जाएगा, तो ये आ जाएगा 4 वोल्ट, क्योंकि V equal V one equal to होगा आई इंटू are. तो आई हमारा 2 एम्पियर है और आर ये 2 वोल्ट लगा हुआ है, तो ये आ जाएगा 4 वोल्ट, ठीक ना। तो वोल्ट मीटर की रीडिंग अब कितना होगी, इसको समझिए। वोल्ट मीटर की रीडिंग कितना होगी, तो वोल्ट मीटर की रीडिंग होगी हमारी ये 4 वोल्ट पोटेंशियल ड्रॉप हो जाएगा इसका 18 वोल्ट का। तो ये जब 4 इसमें यूज हो जाएगा, तो यहाँ अगर हम वोल्ट मीटर से सेल की वोल्टेज नापेंगे तो 14 में 4 घट जाएगा ये वाला, तो आ जाएगा 18 में ये 4 घट जाएगा तो आ जाएगा 14 वोल्ट। तो हमारा वोल्ट मीटर रीडिंग कितना देगा, 14 वोल्ट देगा। तो चौरासी का डी वाला विकल्प हमारा करेक्ट हो जाएगा, चौरासी का डी विकल्प हमारा करेक्ट हो जाएगा। तो इसको ध्यान देना है कि चूंकि ये वोल्ट मीटर इन दोनों के पैरेलल में लगा है, समांतर में, तो ये वोल्टेज कैसे नापेगा, इस बात को हमें ध्यान देना है। अब यहाँ पर थोड़ा एक चीज ध्यान देना है कि वोल्ट मीटर ऐसे जुड़ा हुआ है, तो इसमें जो ड्रॉप हुआ तब इसका नापा, इसमें ड्रॉप हुआ 4 वोल्ट तो 14 नापा, क्योंकि 18 में 4 चले गए, 14 बचा। अगर वोल्ट मीटर इसमें लगा होता तब क्या होता, तब क्या होता? तो 12 में V equal to I R करते तो आई हमारा दो है और आर एक है, तो ये दो वोल्ट आता, तो 12 में दो घटाते तो 10 नापता अगर इस पर लगा होता। इस पर चूंकि इस पर लगा हुआ है इसलिए 18 में इसका चार चला गया तो 14 नापा है। इस बात को थोड़ा बारीकी से समझना है। देखिए वोल्ट मीटर ये 18 वोल्ट वाली बैटरी पे लगा है, अगर इस पे लगा होता तो 10 नापता, क्योंकि 12 में दो जाते, क्योंकि I R करते V बराबर, तो आई हमारा 2 एम्पियर है और आर हमारा 1 है, तो 2 वोल्ट आता ड्रॉप। तो ड्रॉप जब 2 वोल्ट होता तो 2 घट जाता 12 में तो 10 आता। अब क्वेश्चन नंबर 85 आ जाता है, कह रहा है two identical batteries each of EMF 2 volt and internal resistance 1 ohm are variable to produce available to produce heat in external resistance by passing a current through it. तो कह रहा है the maximum power that can be developed across R using these batteries. फिर देखिए अधिकतम पावर पूछ रहा है, तो अधिकतम पावर के लिए क्या हम लोग यूज करते थे, पीछे देखे क्वेश्चन ये था कहीं मैक्सिमम पावर, तो इसमें इंटरनल रेजिस्टेंस एक्सटर्नल रेजिस्टेंस को हम लोग बराबर किए थे। इसमें कह रहा है कि दो हमारे पास आइडेंटिकल बैटरी है, मतलब सब कुछ उनका बराबर है, वोल्टेज उनका ईएमएफ हमारा दो वोल्ट है, इंटरनल रेजिस्टेंस वन ओम है। अब मैक्सिमम पावर लेने के लिए आर कैसा यूज किया जाए, कह रहा है the maximum power that can be developed across R using these batteries. कोई आर रेजिस्टेंस बाहर लगा दिया गया है तो उससे अधिकतम कितनी पावर निकलेगी ये हमको बताना, बैटरी से कितना यूज होगी। तो फिर वही करना है, for maximum current the two batteries should be connected in series. अधिक से अधिक अगर करंट लेना है तो दोनों बैटरी को सीरीज में जोड़ना पड़ेगा, क्योंकि सीरीज में एक और दूसरे की करंट जुड़ करके जाती है परिपथ में, इसलिए दोनों को सीरीज में जोड़ेंगे। The current will be maximum when external resistance is equal to the total resistance of cell, that is 2 ohm. तो कह रहा है हम अधिक से अधिक करंट तब ले पाएंगे जब बाहर वाला रेजिस्टेंस अंदर वाले रेजिस्टेंस के बराबर होगा, पीछे सिद्ध करके देख चुके हैं। तो यहाँ पर टोटल रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा, 2 ओम, क्योंकि प्रत्येक बैटरी का इंटरनल रेजिस्टेंस 1 ओम है तो दो बैटरी का 2 ओम हो जाएगा। तो hence power developed across the resistance R will be, तो रेजिस्टेंस आर जो बाहर लगा हुआ है उसमें कितनी पावर जाएगी, डेवलप होगी, तो हमारा फार्मूला होता है P equal to V square upon R. अगर इसको सही से वो करें तो ये हो जाएगा। ये देखिए पैरेलल के लिए है, पैरेलल, ठीक ना, और P equal to I square R ये सीरीज के लिए है। तो चूंकि दोनों सेल सीरीज में जुड़े हुए हैं तो इसलिए इसके बराबर इसको करेंगे। तो यहाँ पर देखिए आई स्क्वायर आर किया बराबर वी स्क्वायर अपान आर होता है, तो टू ई, चूंकि दोनों सीरीज में सेल जुड़े हैं, ध्यान दीजिएगा, तो टू ई हो गया, ई और ई मिलके, अपान रेजिस्टेंस आर बाहर है और दोनों का इंटरनल रेजिस्टेंस टू आर ये हो जाएगा और बाहर आर। ऐसे देखे जैसे यहाँ पर हुआ था वेरिएबल रेजिस्टेंस के लिए जो बदल रहा है, तो यहाँ बदलाव होगा इसलिए ये फार्मूला लगाया गया, तो इसको ध्यान देना। यहाँ पर देखिए यही चीज यहाँ पर यह फार्मूला लगाया गया था, तो वही यहाँ पर यूज किया जा रहा है। तो दो सेल के लिए टू ही हो जाएगा क्योंकि सीरीज में है, और इंटरनल रेजिस्टेंस टू आर हो जाएगा क्योंकि दो सेल है और बाहर वाला आर, तो ये टोटल आर हो गया, आर बाहर रहेगा ये फार्मूले से। तो ये आ गया हमारा टू ई है हमारा दो, ई एम एफ क्योंकि दो है बैटरी का, अपान बाहर का रेजिस्टेंस भी दो, दो ओम होगा, अंदर वाला भी दो होगा, क्योंकि बाहर अंदर वाला जब बराबर होगा तभी मैक्सिमम करंट जा पाएगी। और ये बाहर वाला दो ओम है तो दो का गुणा किया तो ये आ गया दो वाट। तो दो वाट की अधिकतम करंट हम उस सिस्टम से ले पाएंगे, या दो वाट की अधिकतम शक्ति बाहर निकलेगी। तो पचासी का बी विकल्प हमारा करेक्ट हो जाएगा, पचासी का बी विकल्प हमारा करेक्ट हो जाएगा। अब आगे आ जाता है छियासी नंबर क्वेश्चन, इसकी स्टडी अगले लेक्चर में करेंगे। आज बस यहीं तक।